आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप लोगों ने इन्हें सुना भी होगा और इन्हें जानते भी होंगे। इनका नाम है mohan bhagwat. जो rss है ना, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है ना, उसके अभी ये प्रमुख हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, क्योंकि आजकल ये भी काफी चर्चा में बने हुए हैं और इनके द्वारा जो बयान दिए जा रहे हैं वो भी काफी सुर्खियां बटोर रहे हैं। अगर हम लोग rss की बात करें तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात हो रही है और इसकी स्थापना 27 सितंबर 1925 में हुई थी। नागपुर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। हिंदू राष्ट्र और हिंदुत्व की बात करता है ये संगठन और केशव बलिराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे। ठीक है, और आप लोगों को मालूम होना चाहिए जो भारतीय जनता पार्टी देख रहे हैं ना, इसमें बहुत सारे लोग जो सर्वोच्च पदों पर बैठे हुए हैं वो rss से ही निकल के आए हुए हैं और कहते हैं कि rss बीजेपी का पिता कहा जाता है और चुनाव में भी आप देखते होंगे कि काफी मदद भी की जाती है rss के द्वारा mohan bhagwat की। अगर हम लोग mohan bhagwat के जन्म की बात करें तो इनका जन्म 11 सितंबर 1950 में महाराष्ट्र के चन्द्रपुर नामक एक छोटे से नगर में हुआ था। और अगर आप लोग महाराष्ट्र को देखना चाहें ना तो देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और भारत में देखेंगे तो ये हमारा प्यारा क्या, भारत में ये आपका महाराष्ट्र हो गया। क्या हो गया? महाराष्ट्र हो गया। एक राज्य है महाराष्ट्र, आप सभी जानते हैं। इसकी स्थापना 1 मई 1960 में हुई थी। मुंबई इसकी है, राजधानी है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल में तीसरे नंबर पर है आपका महाराष्ट्र। पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र। तो यही इनका जन्म हुआ था। और mohan bhagwat का पूरा नाम मोहनराव मधुकरराव भागवत है। mohan bhagwat के पिता का नाम मधुकरराव भागवत और mohan bhagwat की माता का नाम मालती बाई है। और मधुकरराव भागवत और मालती बाई की 3 बेटे और एक बेटी हुई, जिनमें से mohan bhagwat सबसे बड़े हैं। और इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो mohan bhagwat ने चन्द्रपुर के लोकमान्य तिलक विद्यालय से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद चन्द्रपुर के जनता कॉलेज से बीएससी की शिक्षा हासिल की, यानी कि डिग्री ली। mohan bhagwat ने पंजाब राव कृषि विद्यापीठ अकोला से पशु चिकित्सा और पशुपालन में स्नातक की डिग्री हासिल की।
और तीन पीढ़ी से पुराना, तीन पीढ़ी पुराना है इनका संघ से नाता, संघ यानी कि आरएसएस से नाता। भोग mohan bhagwat rss से रिश्ता तीन पीढ़ी पुराना है। mohan bhagwat के दादा नारायण भागवत और mohan bhagwat के पिता मधुकर भागवत का आरएसएस से जुड़ाव रहा है। मधुकर भागवत ने गुजरात में कुछ साल आरएसएस के प्रचारक के तौर पर भी काम किया था। कहा जाता है कि मधुकर भागवत ने ही लाल कृष्ण आडवाणी का आरएसएस से परिचय कराया था। और कहते हैं कि mohan bhagwat सरकारी ऑफिसर भी बने। पढ़ाई पूरी करने के बाद mohan bhagwat ने सरकारी नौकरी करना शुरू की और mohan bhagwat एनिमल हस्बेंड्री विभाग में बतौर वेटनरी ऑफिसर काम करने लगे। शुरुआत में mohan bhagwat की पोस्टिंग चन्द्रपुर में थी, लेकिन बाद में उनका ट्रांसफर 90 किलोमीटर दूर चमोरसी कर दिया गया था। और फिर आप देखते हैं कि वो समय था 1975-74 से, आप देखते हैं 1975 से 77 के बीच हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। तो इस बीच साल 1974 में जब mohan bhagwat पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अकोला गए, तब कुछ दिनों बाद साल 1975 में देश में आपातकाल लग गया और ऐसे में mohan bhagwat ने अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ दी और संघ के प्रचारक बन गए। और आपातकाल के दौरान mohan bhagwat के माता-पिता को जेल में डाल दिया गया। ऐसे में आपातकाल के दौरान mohan bhagwat अज्ञातवास में रहे। और आप सभी जानते हैं कि बड़े-बड़े नेताओं का उठाकर जेल में डाल दिया गया था राष्ट्रीय आपातकाल के द्वारा। फिर आप देखते हैं कि खत्म, राष्ट्रीय आपातकाल खत्म होता है, उसके बाद चुनाव होता है, तो कांग्रेस को बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था। संघ के सर, संचालक बने सन 1991 में mohan bhagwat rss के शारीरिक प्रशिक्षण कार्यक्रम के अखिल भारतीय प्रमुख बने। साल 1999 तक mohan bhagwat इस पद पर रहे। इसी वर्ष mohan bhagwat को पूरे देश के संघ प्रचारकों का प्रमुख बना दिया गया 1999 में। साल 2000 में तत्कालीन संघ प्रमुख राजेंद्र सिंह और तत्कालीन सर्वाहक, सर्वा, सरकारवाहक एच बी शेषाद्री ने स्वास्थ्य कारणों से अपना पद छोड़ दिया, जिसके बाद इस सुदर्शन को संघ का नया प्रमुख बनाया। mohan bhagwat को कार्यवाहक बनाया गया। इसके बाद 21 मई यानी कि 21 मार्च 2009 को इस सुदर्शन के पद को छोड़ने के बाद mohan bhagwat को संघ का सरसं-, सरसंघ चालक बना दिया गया। और अभी आप देखते हैं यही करता धरता है आरएसएस की। और बीजेपी की बात होती तो आपको मालूम होगा कि बीजेपी की स्थापना 1980 में हुई थी। और जो कांग्रेस की बात की है ना, ये पुराना राजनीतिक दल है। देश की आजादी के लिए एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885 में। इसके पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे और संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। और भारतीय जनता पार्टी के पहले अध्यक्ष अटल बिहारी वाजपेयी थे। ठीक है, देखिए, आप लोग इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो आप सभी जानते हैं कि विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात है। तो इनके द्वारा कई बार ऐसे बयान दिए गए जिनके कारण विवाद खड़ा हो जाता है। जनवरी 2013 में भागवत की टिप्पणी ने विवाद को जन्म दिया, जब उन्होंने कहा कि महिलाओं को केवल गृहिणी होना चाहिए, पति को कमाने वाला होना चाहिए। अगस्त 2016 में हिंदू आबादी में वृद्धि पर भागवत की टिप्पणी ने विवाद पैदा कर दिया, जब उन्होंने कहा कि कौन सा कानून कहता है कि हिंदू आबादी नहीं बढ़नी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। जब दूसरों की आबादी बढ़ रही है तो उन्हें क्या क्या रोकता है? और समस्या यह है कि इसका सिस्टम से कोई लेना देना नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि सामाजिक वातावरण ऐसा ही है। mohan bhagwat ने एक बार कहा था कि अमेरिका में लोगों को अमेरिकी कहा जाता है, जर्मनी में लोगों को जर्मन कहा जाता है, इंग्लैंड में लोगों को अंग्रेजी कहा जाता है, इसलिए भारत में लोगों को हिंदू होना चाहिए। भारत में हर कोई हिंदू है। और मोहन ने, mohan bhagwat ने एक बार मदर टेरेसा की सेवा पर टिप्पणी की थी। भारत में टेरेसा की सेवा के पीछे ईसाई धर्म में धर्मांतरण मुख्य कारण था, धर्म परिवर्तन। यहाँ धर्म परिवर्तन के बारे में बता देता हूं। हमारा संविधान धर्म परिवर्तन को नहीं रोकता है, ये याद रखिएगा। संविधान का भाग तीन पढ़ेंगे, मौलिक अधिकार पढ़ेंगे, आर्टिकल 25 पढ़ेंगे तो आपको धर्म को मानने की स्वतंत्रता है, लेकिन वो धर्म परिवर्तन संविधान का उल्लंघन करते हुए नहीं होना चाहिए। आप देखिए, लालच में नहीं होना चाहिए, धोखे से नहीं होना चाहिए, जबरदस्ती नहीं होना चाहिए। आप समझ रहे हैं? वरना आप देखिए, हमारे पहले कानून मंत्री जिन्हें आप लोग संविधान का पिता कहते हैं, भीमराव अंबेडकर साहब, उन्होंने भी धर्म परिवर्तन किया था। और अभी भी आप देखते हैं कि बहुत सारे लोग इस धर्म से उस धर्म में जाते रहते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। एक बार अभी आपने देखा होगा कि mohan bhagwat साहब ने कहा था कि सभी का डीएनए एक है, और अभी जाति व्यवस्था को जो सवाल उठा तो उस पर भी उन्होंने टिप्पणी करते हुए कहा कि ये जो जाति व्यवस्था बनाई हुई है ना, ये पंडितों की बनाई हुई है। अब आप देखिए, उनका कहने, वो सफाई भी दे रहे हैं कि पंडितों का कहने का मतलब है कि वो धर्म गुरुओं की बात कर रहे हैं। चलिए, तो इस कारण से ये बने हुए हैं। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं कि mohan bhagwat की है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। और किसी के बारे में बात करनी है तो आप लोग बताइएगा, हम लोग बात उसके बारे में भी कर लेंगे, ठीक है।